मेरे पास Aarti Industries के 1500 स्टॉक्स हैं और अब मैं इसमें फंस चुका हूं। Aarti Industries अपने 52 वीक के लो को हिट कर चुका है, तो क्या मैं इसमें Invest कर दूं? इसी तरह के क्वेश्चंस अगर आपके माइंड में हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Aarti Industries का स्टॉक analysis. तो Aarti Industries का स्टॉक जो एक वक्त पर ग्यारह सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था वो आज 450 तक गिर चुका है। और जिन लोगों ने सिर्फ एक दो महीने पहले भी इस स्टॉक को बाय किया था वो अब पैनिक मोड में चले गए हैं। तो अब करें क्या, देखिए सब जानेंगे, लेकिन हम सबसे पहले Aarti Industries के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स देख लेते हैं, जो मैं आपको पहले ही बता दूं कि अच्छे नहीं आए हैं। लेकिन अगर आप Stock Market से पैसा कमाना चाहते हैं तो इन रिजल्ट्स को ध्यान से देखिए, क्योंकि ये टाइम आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है। और उसके बाद ये रिजल्ट्स खराब क्यों आए हैं इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे और स्टॉक के ऊपर कुछ नए टारगेट्स भी देखेंगे जिनमें काफी अच्छे प्रेडिक्शंस हैं, और Aarti Industries के बिजनेस के बारे में भी आपको एक ब्रीफ देंगे। तो चलिए फाइनेंशियल्स के लिए प्रवास के पास चलते हैं।
अगर Aarti Industries के फाइनेंशियल्स की बात करें तो पिछले पाँच सालों में इस कंपनी की कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ 12 परसेंट की रही है और इस सेम ड्यूरेशन के लिए इसकी कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ 11 परसेंट की रही है। और अगर इसके स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें तो पिछले पांच सालों में ये लगभग आठ परसेंट के आसपास का रहा है। Aarti Industries ने अपने फाइनेंशियल ईयर 24 के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स को डिक्लेयर कर दिया है और इन रिजल्ट के अकॉर्डिंग कंपनी का रेवेन्यू ईयर ओवर ईयर और क्वार्टर ओवर क्वार्टर दोनों ही बेसिस पे घटा है। अगर ईयर ओवर ईयर की बात करें तो इसके रेवेन्यू में 12.17 परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और अगर क्वार्टर ओवर क्वार्टर की बात की जाए तो इसमें 14.56 परसेंट की गिरावट आई है। इसके अलावा कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो ईयर ओवर ईयर के बेसिस पर यह 29.22 परसेंट तक घटा है। वहीं अगर क्वार्टर ओवर क्वार्टर की बात की जाए तो इसमें 20.23 परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। इसके अलावा Aarti Industries के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात की जाए तो ईयर ओवर ईयर के बेसिस पर यह चार परसेंट तक घटा है। वहीं क्वार्टर ओवर क्वार्टर की बात की जाए तो इसमें एक परसेंट की गिरावट आई है। कंपनी की इस पुअर परफॉर्मेंस का असर इसके नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिल रहा है। तो ईयर ओवर ईयर के बेसिस पर बात करें तो इसका नेट प्रॉफिट 48.52 परसेंट तक घटा है और अगर इसे क्वार्टर ओवर क्वार्टर के बेसिस पे कंपेयर करें तो इसमें 53.02 परसेंट की गिरावट आई है। इसके अलावा इसके अर्निंग पर शेयर की तुलना अगर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के जून क्वार्टर से करें तो इस बार इसमें गिरावट देखने को मिली है। प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के जून क्वार्टर में इसका अर्निंग पर शेयर 3.75 रुपीस था, जो कि इस बारी के जून क्वार्टर में 1.93 रुपीस पर आ चुका है। तो यहाँ तक तो हमने इसके फाइनेंशियल्स को देख लिया है, अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देख लेते हैं। शुरुआत करते हैं कंपनी के प्रमोटर्स के साथ। तो जून क्वार्टर में कंपनी के प्रमोटर्स ने अपनी शेयर होल्डिंग को 44.07 परसेंट से घटाकर 43.65 परसेंट कर दिया है। इसके अलावा अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स की बात करें तो इन्होंने भी कंपनी में जून क्वार्टर आते आते अपनी शेयर होल्डिंग को 12.32 परसेंट से घटाकर 12.17 परसेंट कर दिया है। कंपनी के कुछ फेमस फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की बात करें तो इसमें मॉर्गन स्टैनली और बैरन इमर्जिंग मार्केट्स फंड शामिल हैं। फॉरेन इन्वेस्टर्स के बाद अगर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की बात करें तो इन्होंने कंपनी में जून क्वार्टर में अपनी होल्डिंग्स को 14.74 परसेंट से बढ़ाकर 14.83 परसेंट कर दिया है।
Life insurance corporation, HDFC trustee company, HDFC mutual fund, Aditya Birla Sun Life trustee private limited, Axis mutual fund trustee limited, L N T mutual fund trustee limited जैसे बड़े नाम कंपनी की डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर की लिस्ट में शामिल हैं।
तो आपने देखा कि Aarti Industries के फाइनेंशियल्स में काफी ज्यादा गिरावट देखने को मिली है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी और ईयर ऑन ईयर भी। लेकिन ऐसा हुआ क्यों है ये जानने के लिए आपको कंपनी के बिजनेस को भी समझना पड़ेगा और उसके बाद आपको हर एक चीज बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो देखिए, Aarti इंडस्ट्री एक benzene based speciality chemical company है। इसके अलावा sulphuric acid, toluene based products और कुछ और तरह के केमिकल्स भी ये मैन्युफैक्चर करते हैं। इनके टोटल 100 प्लस प्रोडक्ट्स हैं जिनको ये 60 प्लस कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं और तो और इनके 16 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स भी हैं और इनके 40 प्लस प्रोडक्ट्स तो अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पाइपलाइन में है, जो काफी अच्छी बात है। अच्छा, इनके जो केमिकल्स हैं वो मेनली एग्रोकेमिकल्स, फार्मास्यूटिकल्स और डाइज एंड पिगमेंट्स एटसेट्रा जैसी इंडस्ट्रीज को केटर करते हैं। और इनका जो रेवेन्यू आता है इंडस्ट्री वाइज उसका भी एफ आई ट्वेंटी थ्री का डेटा आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि इनका एग्रोकेमिकल से 30% तक का रेवेन्यू है और फार्मा से 20% तक का। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा, ये आगे वीडियो में काम आएगा। और अब अगर हम इनके कस्टमर्स की बात करें तो देखिए इनके 700 प्लस ग्लोबल कस्टमर्स हैं और 400 प्लस इंडिया से हैं और इनके कुछ इंपॉर्टेंट कस्टमर्स के नाम आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। और अब अगर हम इनके रेवेन्यू की बात करें तो इंडिया से है इनका एफ आई ट्वेंटी थ्री में 52% का रेवेन्यू और एक्सपोर्ट से है 48% का रेवेन्यू, जिसमें नॉर्थ अमेरिका और यूरोप से इनका मेजर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आता है। अब बात यह आती है कि अगर इतने बड़े स्केल पे Aarti Industries काम कर रही है तो इनके स्टॉक में इतना ज्यादा करेक्शन देखने को क्यों मिला है? तो देखिए, कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट्स काफी टाइम से अच्छे नहीं आ रहे हैं और इसका रीजन भी उन्होंने खुद ही बताया है। उन्होंने बताया कि रेवेन्यूज में कमी आने का सबसे बड़ा रीजन है वॉल्यूम्स में कमी आना और मार्जिन कॉन्ट्रैक्शन, क्योंकि चाइना ने मार्केट में एक्सेस सप्लाई करके केमिकल्स के प्राइसेस गिरा दिए हैं। इसके अलावा डाइज एंड पिगमेंट सेगमेंट, जिससे इनको अच्छा खासा 12% तक का रेवेन्यू आता है, उनकी डिमांड में भी कमी आई है और इसमें रिकवरी जितनी एक्सपेक्टेड थी उतनी ज्यादा तेजी से नहीं हो पाई है। इसके अलावा ग्लोबली इन्वेंट्री करेक्शन भी चल रहा है, जिसकी वजह से मई और जून में बहुत ही शार्प डिमांड कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला, जिसमें एग्रोकेमिकल्स भी इंक्लूडेड हैं और एग्रोकेमिकल्स में आपको पता है कि इनका 30% तक का रेवेन्यू आता है, जो सबसे ज्यादा है। और इन सभी रीजंस की वजह हाई इंटरेस्ट रेट और ग्लोबल मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ना है। इसके अलावा कंपनी का इबीडा, मतलब रेवेन्यू से जब आप एक्सपेंसेस को माइनस कर देते हैं तो उसको इबीडा बोलते हैं, तो उसमें भी इंपैक्ट पड़ा है, जिसका रीजन है एग्रोकेमिकल्स और डाइज एंड पिगमेंट्स जैसी इंडस्ट्रीज में जो इनके प्रोडक्ट्स हैं उनकी डिमांड में कमी आना, जिसकी रिकवरी के बारे में इन्होंने कहा है कि एफ आई ट्वेंटी फोर के सेकेंड हाफ से इसमें रिकवरी स्टार्ट हो सकती है, मतलब अक्टूबर के बाद से आपको इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकती है। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि क्वार्टर वन में वैसे तो एनर्जी के प्राइसेस नॉर्मलाइज होना स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन जो इनका की रॉ मटेरियल है बेंजीन, उसके प्राइसेस में पहले थोड़ा सुधार हुआ था, लेकिन जुलाई में इसके प्राइसेस फिर से बढ़ गए हैं, जिससे इनके मार्जिन अफेक्ट हो रहे हैं। तो ये थे वो रीजन जिसकी वजह से आपको Aarti Industries के रिजल्ट्स अच्छे देखने को नहीं मिल रहे हैं।
और यहाँ तक कि आने वाले एक दो क्वार्टर्स में भी आप अच्छे रिजल्ट्स की उम्मीद ना ही करें। तो जो लोग इस स्टॉक में Invest कर चुके हैं उनका क्या? तो देखिए साफ सी बात है, Aarti Industries का स्टॉक अभी जिन एक्सटर्नल रीजंस की वजह से इतने प्रेशर से गुजर रहा है, उसके हिसाब से जो लोग इसमें फंस चुके हैं वो अगर लॉन्ग टर्म के लिए इसमें अपनी पोजीशन बनाए रखते हैं तो उनको फायदा हो सकता है। लेकिन फिर भी अगर वो शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट गेन करके इस स्टॉक से एग्जिट लेना चाहते हैं तो उनके लिए स्टॉक के ऊपर कुछ नए टारगेट्स हैं जिनको सुनने के बाद आपको थोड़ी राहत जरूर मिलेगी। लेकिन उससे पहले लॉन्ग टर्म Investing के लिए स्टॉक के फंडामेंटल्स भी एक बार जान लेते हैं।
चलिए इसके फाइनेंशियल और शेयर होल्डिंग पैटर्न के बाद इसके स्टॉक का फंडामेंटल analysis कर लेते हैं। शुरुआत करते हैं इसके स्टॉक पी के साथ। तो इसका स्टॉक पी 33.9 के आसपास का है और इसका कंपैरिजन अगर इसके इंडस्ट्री पी से करें तो वो 28.9 का है, तो इस लिहाज से इसका स्टॉक ओवर वैल्यूड दिख रहा है। इसके अलावा इसके प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो की बात करें तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 11.6% का है। वहीं इसके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो ये 10.4% का है और अगर इसके रिटर्न ऑन एसेट को देखें तो ये 6.6% के आसपास का है। तो अगर इसके प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो की बात करें तो ये एवरेज है। कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो ये वन से कम 0.59 का है, तो उसका ये मतलब है कि फिलहाल के लिए कंपनी अपने डेट्स को इजीली मैनेज कर सकती है। इसके इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की बात करें तो ये 4.16 का है, तो उसका ये मतलब है कि लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कंपनी ने जो भी लोन लिए हैं उसकी इंटरेस्ट ऑब्लिगेशन को फुलफिल करने के लिए कंपनी के पास सफिशिएंट रिसोर्सेज हैं। लेकिन दिक्कत आती है कंपनी के करंट रेशियो को देखकर, जो कि 0.88 का है, जो कि काफी कम है। इसके करंट रेशियो का कंपैरिजन अगर इसके पीयर से किया जाए तो इस लिहाज से भी इसका करंट रेशियो बहुत ही कम है। इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो ये 15.7% का है, जो कि ठीक है। लेकिन अगर इसके पीजी रेशियो की बात करें तो ये 3.18 का है, तो इस लिहाज से इसका स्टॉक ओवर वैल्यूड है। और अगर इसके प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो ये 3.3 का है, तो इसका ये मतलब है कि इसका स्टॉक अपनी बुक वैल्यू से 3.3 गुना ज्यादा पे ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। कंपनी के फाइनेंशियल ईयर 24 की क्वार्टर वन की रिपोर्ट खराब आई है और इसके अलावा कंपनी के प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को भी घटाया है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स के मन में डाउट है। लेकिन वो कौन से रीजन है जिनकी वजह से कंपनी की रिपोर्ट खराब आई है और कंपनी के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट क्या होने वाले हैं, चलिए इन बातों को जानने के लिए अंशुमन के पास चलते हैं।
तो आपने देखा कि स्टॉक के फंडामेंटल्स में कोई खास दिक्कत तो नहीं है। हाँ, उसके प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज थोड़े खराब हैं, लेकिन उसके रीजंस हम आपको पहले बता चुके हैं कि एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से इनके मार्जिन्स और सेल्स में कमी आई है। और ऐसा सिर्फ Aarti Industries के साथ ही नहीं बल्कि बाकी के जो केमिकल सेक्टर के स्टॉक्स हैं उनके साथ भी हो रहा है। इनका डेट भी थोड़ा बड़ा है, लेकिन कंपनी क्योंकि अभी एक्सपेंशन फेज में है तो डेट तो इनका बढ़ेगा ही। लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक के फंडामेंटल्स में कोई खास दिक्कत नहीं है। और अगर हम इनकी क्रेडिट रेटिंग की बात करें तो क्रिसिल ने इनको डबल ए और ए वन प्लस की स्टेबल रेटिंग दी है, जो काफी अच्छी मानी जाती है। तो डेट को लेके तो फिलहाल आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन सिर्फ इतना ही काफी नहीं है ना, लॉन्ग टर्म के लिए आपको कंपनी के फ्यूचर प्लान्स पे भी नजर डालनी पड़ेगी। लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक जरूर करें, इससे हमारी वीडियो की रीच बढ़ेगी और हमारे चैनल को बहुत ही ज्यादा हेल्प होगी। तो देखिए Aarti Industries एक्सपेंशन पे बहुत ही ज्यादा फोकस्ड है। जैसे दहेज में इनकी जो यूनिट है उसकी ये इथाइलेशन कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं, जिसके लिए इन्होंने 200 करोड़ की इन्वेस्टमेंट प्लान की है। इसके अलावा नाइट्रोटोलिन की इनकी कैपेसिटी को भी ये 50% से इंक्रीज करने वाले हैं। और इन दोनों प्रोजेक्ट्स के एफ वाई ट्वेंटी तक कमर्शियलाइज होने के एस्टिमेट्स हैं। इसके अलावा ये गुजरात में मल्टीपर्पज प्लांट और क्लोरोटोलिन की फैसिलिटी भी सेटअप करने वाले हैं, जिनसे ये लगभग 40 नए स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स को अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ऐड करेंगे। और इसके लिए इन्होंने एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक ढाई हजार से तीन हजार करोड़ का केपेक्स प्लान किया है। और रिसेंटली इनकी एक्सपेंडेड एनसीबी यानी नाइट्रोक्लोरोबेंजीन की कैपेसिटी को भी कमर्शियलाइज कर दिया गया है। इनके और भी कुछ प्लान्स हैं जिनको आप अभी वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का प्लान कर सकते हैं। अब शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के ऊपर बात करते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये Wealth Wisdom की तरफ से कोई भी बाय या सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही हम कोई सेबी रजिस्टर्ड एंटिटी है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं शेर खान की, जिन्होंने करंट इन्वेस्टर्स को होल्ड की रेटिंग के साथ पांच सौ रुपए का टारगेट प्राइस दिया है। मतलब अगर पांच सौ के अंदर अंदर आपने इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट की है तो शॉर्ट टर्म में ही आप इस स्टॉक को एग्जिट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी लॉस के। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया है कि इसके लिए भी आपको लगभग दो क्वार्टर तो रुकना ही पड़ेगा, क्योंकि कंपनी की मैनेजमेंट भी एफ वाई ट्वेंटी फोर के थर्ड क्वार्टर से ही कुछ ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रही है। अब इसके अलावा H D F C securities ने तो बाय रेटिंग के साथ छह सौ उन्नीस रुपए का टारगेट प्राइस दिया है। और मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि ये सभी टारगेट्स क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के बाद के हैं। मतलब अभी भी H D F C securities इस स्टॉक के ऊपर करंट प्राइस से लगभग 37% के रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो काफी अच्छा टारगेट है। तो इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान में रखते हुए शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग और आपको इस स्टॉक को और कितनी देर होल्ड करना है इसके ऊपर प्लान कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर करें और हमारे चैनल Wealth Wisdom को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.